सो हेलो मेरे प्यारे एवं भाई एवं बहन, आप जिक्र करने वाले हैं कि घर बैठे कोरोना का इलाज किस तरीके से करें, कोरोना की जांच किस तरीके से करें, इसके बारे में जानकारी लेने वाले हैं। और जानकारी लेने वाले हैं कि हम अगर हॉस्पिटल में जाते हैं तो जो डॉक्टर जो चेक करते हैं किस तरीके से चेक करते हैं, किस तरीके से लैब में ले जाते हैं, लैब में ले जाके क्या करते हैं, किस तरीके से बताते हैं कि आप कोविड हैं, इसके बारे में आज आपका पूरा फुल प्रोसेस बताऊंगा। वीडियो पे बने रहिए, वीडियो लास्ट तक देखिए। उसके बाद आपको उम्मीद करते हैं आपको बिल्कुल पूरा अच्छी तरीके से समझ में आएगा, क्योंकि बहुत अच्छे से बनाया हूँ वीडियो। देखिए कि देखिए, जैसे कि मैं बता रहा हूँ, आप लोग ने सबसे पहले डीएनए, इस कोविड को से जाने से पहले मैं एक आरएनए और डीएनए के बारे में कुछ डिस्कस करना चाहूँगा। जैसे कि आप लोग आरएनए और डीएनए के बारे में बहुत पहले चुके पढ़ चुके हैं, नाइन्थ में पढ़े होंगे, टेंथ में पढ़े होंगे, इलेवेंथ में पढ़े होंगे, ट्वेल्थ में पढ़े होंगे, यहाँ तक कंपटीशन में भी पढ़ रहे होंगे आप लोग। तो हम उम्मीद करते हैं आप लोग को ये आरएनए और डीएनए अभी बिल्कुल भी पता नहीं होगा कि क्या होता है, लेकिन हम इस पर आरएनए और डीएनए पर कुछ वीडियो बनाएंगे जो कि आप देख लीजिएगा, वहाँ से आपका क्लियरिटी आ जाएगी। तो जैसे कि हम जिक्र करने वाले हैं इस आरएनए और डीएनए के बारे में, कोविड से जाने से पहले हम इस आरएनए और डीएनए के बारे में बताना चाहते हैं कि देखिए, इस कोविड के अंदर सबसे पहली तो बात यह है, इस कोविड के अंदर जो है हमारा आरएनए होता है। ये जो कोविड शेप का जो आकार दिया गया है, इसके अंदर हमारा क्या होता है, आरएनए होता है। और आज तक हम लोग के जितने भी साइंटिस्ट हैं, आरएनए को पता लगा पता लगाया जाए ऐसा कुछ भी यंत्र अभी हम लोग के पास अवेलेबल अच्छी तरीके से नहीं है जिसका मैं हम आरएनए के रिपोर्ट से पता करें कि आप कोविड पॉजिटिव हैं या नहीं हैं। तो इसके लिए क्या है कि सबसे पहले क्या किया जाता है ये जानें। तो सबसे पहले इस कोविड के अंदर तो आपने जाना कि क्या है, आरएनए है। इस सबको एक एक लाइन को ध्यान में रखिएगा, हो सकता है कि आप लोग आपको लोग के लिए एग्जाम में लाभदायक भी साबित हो सकता है। इस कोविड के अंदर आरएनए है, आरएनए है। जैसे कि अगर हम बात करें, अब आरएनए के बारे में बताएं कि आरएनए जो होता है उसको मतलब पता करने के लिए उसके अंदर क्या है नहीं है, कैसा वायरस है, उसके पता करने के लिए आज तक कोई भी यंत्र हमारे साइंटिस्ट अच्छे तरीके से सक्सेसफुल बना नहीं पाए हैं। तो इसलिए हम लोग करते क्या हैं, डॉक्टर लोग करते क्या हैं, उस आरएनए को डीएनए में कन्वर्ट करते हैं। बात गौर से सुनिएगा, उस आरएनए को डीएनए में कन्वर्ट करते हैं। तो देखिए, जब डीएनए को आप आरएनए में कन्वर्ट करते हैं तो उसे कहा जाता है ट्रांसक्रिप्शन। जब आप डीएनए को आरएनए में कन्वर्ट करते हैं तो उसे कहा जाता है ट्रांसक्रिप्शन। लेकिन जब उसी आरएनए को डीएनए में कन्वर्ट करते हैं तो उसे बोला जाता है रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। मतलब नहीं समझते कि रिवर्स गियर लगाओ, मतलब पीछे के आओ। तो जब पीछे की ओर जब आते हैं आरएनए से फिर पुनः डीएनए के पास आते हैं तो उसको हम कहते हैं आर रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, मतलब आरटी, RT-PCR. तो देखिए हम जिक्र करने वाले हैं, आरएनए जो हमारा होता है एक चेन की तरह होता है, सिंगल चेन की तरह उसकी आकृति होती है। जैसे कि आप लोग फिगर में देख रहे होंगे, ये सिंगल चेन की आकृति होती है आरएनए, और जो डीएनए होता है वे डबल चेन की आकृति होती है। जैसे कि आप देख रहे होंगे एक दूसरे से लड़े होगा, इस तरीके से डबल चेन की आकृति है। तो इसमें दिक्कत क्या होता है कि सिंगल चेन वाली आकृति को पता लगाना थोड़ा सा दिक्कत होती है, और डबल चेन देखिए, एक हम सिंपल एक आदमी पतला दुबला है और हम दूर में खड़े हैं तो आप लोग बढ़िया से देख पाइएगा नहीं, और वही कोई मोटा अली खली जैसा आदमी खड़े रहेगा ऐसे करके तो दूरियों से एक किलोमीटर दूरियों से दिख जाएगा कि अरे कोई आदमी खड़ा हुआ है। अब हम लोग खड़ा हो जाएंगे, दिखेंगे क्या नहीं दिखेंगे। तो वही बात है, ये पता ही नहीं चलता है आरएनए, यही इसे समझिएगा। और ये पता ही नहीं चलता है कि आरएनए में चेक कैसे किया जाता है। तो इसी को कन्वर्ट किया जाता है डीएनए में, जिसको हम कहते हैं क्या बोले, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन कहा जाता है। अब इसको आरएनए को डीएनए में कन्वर्ट कर लिया जाता है। इस आरएनए के सिंगल लपेटे को डबल लपेटे किया जाता है और इस लपेटे को इतना बार किया जाता है, इतना बार किया जाता है कि जब तक कि पता ना चले इसके अंदर कुछ वायरस हैं तब तक इसको लपेटा जाएगा। तो मैक्सिमम है अगर आपको 35 बार लपेटा लगा, इसके अंदर 35 बार लपेटा लगेगा तब जाके अगर इसके अंदर कुछ दिखता है, ये आपका होता है थ्रेशोल्ड लाइन होता है। अगर इसके अंदर कुछ तब आपको दिख रहा है तब समझ जाते हैं लोग कि अरे यार ये क्या हो गया, अच्छा ठीक है निकल गया भाई। तो क्या होता है तब आप प-, पता करते हैं, अ, डीएनए है कि नहीं है। तो इसमें 35 लपेटे लगाया जाता है, तब जाके इसमें कुछ जो होता है लक्षण दिखने लगती है। जब 35 लपेटे अगर लगेगा, जो कोविड पेशेंट रहेंगे उन्हें कुछ लक्षण दिखाई देने पर लगते हैं, लक्षण दिखाई लग, देने लगते हैं, तभी आप डॉक्टर समझ जाता है कि आप कोविड पॉजिटिव हैं, वहाँ से बोल दिया जाता है। तो अब जानेंगे कि आखिर इस तरीके से लपेटा और क्या किया जाता है जो पता चलता है। तो उसके बारे में जानने के लिए सबसे पहले देखें हमारे साइंटिस्ट लोग हैं, जैसे जिस तरीके से आप देख रहे हैं ये सलाइव लेने के लिए मशीनें हैं, ये परख नली है, ये, ये सब लोग काम कर रहे हैं, साइंटिस्ट लोग बहुत मेहनत किए हैं कोविशील्ड बनाने में। जैसे कि ये देखिए, ये फिगर को ध्यान से देखिएगा, आप थोड़ा सा एडजस्ट कीजिएगा, मेरे पास एक बहुत बड़ा डिजिटल बोर्ड नहीं है, इसी से घर का एक एलसीडी है, <laughs> उसी से मैं आप लोग को फिगर के ज़रिए समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो इसलिए आप लोग थोड़ा सा, थोड़ा सा समझ रहे हैं ना, <laughs> आप लोग भी थोड़ा सा कीजिएगा। जैसे कि देखिए आप इसमें देख रहे होंगे कि एक का जो है नाक से कुछ लिया जा रहा है, नाक में कुछ डाला जा रहा है। तो नाक में जो डाला जा रहा है वो सलाइवा डाला जाता है, स्वैप डाला जाता है। स्वैप कहते हैं किसको?
एक बच्चा वाला को देखे हैं, मतलब बच्चा का जब दूध पिलाया जाता है तो इस तरीके से सिरप पिलाया जाता है बच्चा। जब आप लोग भी बच्चे होंगे तो एक क्या बोलता है, सीसी रहता है, सीसी में इसे डाल के माँ क्या करती है, ऐसे करके पिच्चू इसे दाबती है, फिर ऊपर में नीचे से अंदर लेयर चढ़ता है, उसके बाद बच्चे के मुंह में दाब दिया जाता है। ऐसा किया जाता है या नहीं? तो उसी तरीके से क्या है, इसमें उसी तरीके से सेम हेयर, इसी तरीके से इसे सलाइवा लिया जाता है। सलाइवा मतलब आपका थूक, खखार, नीट जो भी मतलब कुछ लिया जाता है, इससे नाक से लिया जाता है। किसी किसी का नाक में अगर दिक्कत हो तो मुंह से भी ले सकते हैं सलाइवा। तो देखिए ले रहे हैं ना, मुंह में एकदम पूरा एकदम बेचारी के अंदर ढुका दिए हैं, एकदम दर्द दे रहा होगा बेचारी को, लाल हो गया इतना कस के अंदर ढुका दिए हैं कि इस सलाइवा को लेके इस पारक नली के अंदर, ये पारक नली आपको दिख रही होगी, इस पारक नली के अंदर इस सलाइवा को लेके ऐसे करके पिच के ऐसे करके इसमें डाल दिया जाता है इस सलाइवा को, और इस सलाइवा को एक अच्छे तरीके से रख लिया जाता है। रख के उसके बाद आपका जो लैब है, जहाँ भी लैब होते हैं उस लैब में जाता है, और लैब में जाने के बाद ये देखिए, ये जो आपकी मशीनें दिख रही है, ये इसके अंदर जो भी आपको दिख रही है सारे ट्यूब पारक नली है, इसमें पारक नली को डाला जाता है। पारक नली को डालने के बाद ये आपकी प्योर मशीनें हैं चेक करने वाली। इसके अंदर क्या होता है, यहाँ पे फोल्ड करके अंदर करके डाल दिया जाता है, इसे ढुका दिया जाता है। इसके अंदर डालने के बाद कुछ देरी में रिपोर्ट बताती है क्या है नहीं है। तो आप समझ रहे होंगे कि किस तरीके से सलाइवा को आपके थूक से भी जरिए से पता किया जाता है कि आप में कोविड है या नहीं है। कुछ लक्षण ये मशीनें हैं जो बताती है, जो उसी से हम लोग डॉक्टर लोग पता करते हैं कि मतलब आप कोविड पॉजिटिव हैं। तो यहाँ से पता चल गया। जैसे कि इस ग्राफ के बारे में आप जान गए, इसके बारे में जान गए, इसके बारे में जान गए। तो हम तो जानते हैं कि ये मशीनें इतनी बड़ी बड़ी मशीनें तो आपके पास होगी नहीं, लेकिन ये सब प्रोसेस करने में कुछ टाइम ही लग जाती है। जैसे तीन से चार दिन प्रोसेस लग जाता है, तो आपके पास तो उतना टाइम है ही नहीं। तो घर बैठे कैसे पता करें कि मेरे अंदर क्या है, मेरे अंदर लक्षण क्या है, क्या हम कोविड पॉजिटिव हैं या नहीं हैं। तो उसके लिए एक आता है, देखिए मैं बताने वाला हूँ पल्स ऑक्सीमीटर के बारे में। जैसे कि देखिए पल्स ऑक्सीमीटर के बारे में दिखाना चाहता हूँ कि पल्स ऑक्सीमीटर होता कैसे है, वो दिखा देते हैं पहले। जैसे कि देखिए ये जो है, ये दिख रहा है ये बड़े साइज में, ये पल्स ऑक्सीमीटर है, ये पल्स ऑक्सीमीटर है। इसमें आपको एस पी ओ टू एक दिख रहा होगा। एस पी ओ टू का मतलब होता है saturated pulse oximeter, saturated pulse oximeter होता है, जो कि ये बताता है एस पी ओ टू आपका जो है, इसमें गलत शायद लिखा हुआ है, अंठानवे परसेंट होना चाहिए, ये अंठानवे परसेंट होना चाहिए ऑक्सीजन। ये जो होता है जब इसके हाथ में डर लगाया जाता है, देखिए इस ऑक्सीमीटर को आपको इस तरीके से और उस हाथ में लगाया जाएगा आपका, जो हाथ आप जिससे आप काम करते हैं। अगर लाइफ लेफ्ट हैंडेड है तो लेफ्ट हैंडेड में लगाया जाएगा, लेफ्ट हैंडेड में इंडिकेटेड फिंगर में लगाया जाता है। आप राइट हैंडर है तो राइट हैंडर के आप इंडिकेटेड फिंगर में लगाया जाएगा। और इसमें लगाने के बाद अगर S P two O, S P O two का मतलब क्या होता है, सैचुरेटेड पल्स ऑक्सीमीटर, इसके अंदर आपको अंठानवे परसेंट ऑक्सीजन दिख रही है या उससे ज़्यादा अगर दिख रही है तो समझ जाते हैं आप सुरक्षित हैं। और एक चीज़ और होता है इसमें, एक चीज़ और दिख रहा होगा आपको, नीचे दिख रहा होगा, जैसे कि आपको दिख रहा है, इसमें एक और होता है पीआर है, क्या दिख रहा है आपको बढ़िया से देखिएगा, थोड़ा जूम करते हैं एक मिनट। पीआर दिखा है अब, ये पीआर लिखा हुआ है, इसका मतलब होता है पल्स रेट होता है। ये जो होता है दिल की धड़कन को चेक करता है। पल्स रेट मतलब, पल्स मतलब होता है दिल की धड़कन को चेक करना। पल्स रेट दिल की धड़कन को चेक करता है कि आपको किस तरीके से धड़क रहा है। इसमें भी होता क्या है कि 60 से 90 के बीच में अगर आपका पल्स रेट आता है तो आप सुरक्षित हैं। अगर इससे कम आता है तो भी दिक्कत है, इससे ज़्यादा आता है तो भी दिक्कत है। तो क्या आप इस ऑक्सीमीटर को लगा के आप चेक कर सकते हैं या नहीं चेक कर सकते हैं? आप बिल्कुल अच्छे तरीके से आप घर बैठे चेक कर सकते हैं पल्स ऑक्सीमीटर से। ये भी एक, एक तरीका और बताएंगे कि किस तरीके से चेक किया है। तो ये समझ गए पल्स ऑक्सीमीटर के बारे में। पल्स ऑक्सीमीटर में एक ऑक्सीजन का रहना अंठानवे परसेंट, ये भी आप नोट कर लीजिएगा। पल्स रेट में अगर आप सुरक्षित हैं तो अंठानवे परसेंट ऑक्सीजन का होना अनिवार्य है। अगर असुरक्षित रहेंगे तो कम रहेगा, तो आपको ऑक्सीजन का दिक्कत होगा, तो वही आपको ऑक्सीजन आपके नाक में ठूसा जाएगा, ठीक है। और देखिए क्या है कि अगर ज़्यादा होगा तो भी दिक्कत है, ज़्यादा होता ही नहीं है यार, ज़्यादा क्या होगा, इतना ज़्यादा प्र-, प्राकृतिक का विनाश हो रहा है और ज़्यादा होगा किसी का, मतलब अंठानवे से कम ही रहेगा। अंठानवे परसेंट अगर आपके पास है तो आप सुरक्षित हैं, सुरक्षित महसूस कर रहे हैं, ना सांस लेने में दिक्कत है आपको, आपको किसी चीज़ में दिक्कत नहीं है, आपका फेफड़ा एक शुद्ध हवा ले रहा है, शुद्ध हवा दे रहा है। तो और ये पल्स रेट के बारे में जानिए, ये पल्स रेट जो होता है ये भी जो होता है, हम क्या बताएं, दिल की धड़कन को मापने वाला पल्स रेट होता है। तो पल्स रेट जो होता है 60 से 90 के बीच में ये पल्स रेट भी बताना चाहिए। अगर इससे कम बताता है तो भी नहीं देखते, अगर पल्स रेट किसी का दिल का धड़कन दिक्कत हो तो कहीं डीजे वीजे बजा दिया था, ऐसे कर दिया, अगर ज़्यादा है तो क्या उसको बोलते हैं, हार्ट अटैक आ जाता है। तो अगर साठ और नब्बे के बीच में अगर जिसको ज़्यादा पल्स रेट रहता है तो उसी को ऐसा होता है, डीजे उजे धड़ाम दौड़ बजा तो धड़ाम दौड़ गिर जाएगी। तो वही बात है कि पल्स रेट अगर किसी का कम है तो भी दिक्कत है, पल्स रेट अगर ज़्यादा है तो भी दिक्कत है। समझ रहे हैं इस बात को, गौर से समझिएगा। चलिए इसके बारे में तो बता दिए, पल्स रेट के बारे में बता दिए, डीएनए आरएनए क्या होता है, ट्रांसक्रिप्शन क्या होता है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन क्या होता है, जांच लैब में कैसे किया जाता है, डॉक्टर जांच कैसे करते हैं, ये सब बता दिए। एक घरेलू उपचार आप ऑक्सीमीटर के या 1500-1600 का रेंज में आता है, आप ले सकते हैं घर में। ये चीज़ समझ गए। अब देखिए एक चीज़ देखिए, अब एक चीज़ आपको और बताने वाले हैं जो आप घर में इलाज कर सकते हैं। जैसे कि एक होता है, जैसे कि हम वीडियो ला रहे हैं, फोटो दिखा देते हैं सबसे पहले आपको, कहाँ गया रे ये देख लीजिए, कोविड नाइन्टीन किट होती है। क्या दिख रहा है हिसाब से आपको? एक कोविड नाइन्टीन किट होती है, जैसे कि आप लोग फिगर में देख रहे होंगे, कोविड नाइन्टीन इस तरीके से किट होती है जो कि सेम हेयर प्रेगनेंसी किट द्वारा, अरे यार क्या दिख नहीं रहा है साफ यार, ऐसे क्यों हो रहा है, ऐसे क्या हो रहा है तो भाई दिख तो, उम्मीद करते हैं अब दिखता होगा, दिख रहा है ना। तो देखिए इसमें होता क्या है, ये कोविड नाइन्टीन किट है, इससे के द्वारा भी आप पता कर सकते हैं कि आप कोविड है या नहीं है। ये सेम हेयर प्रेगनेंसी किट द्वारा के जैसा होता है, जैसे कि आप प्रेगनेंसी किट के बारे में तो जानते ही होंगे, लेकिन फिर भी मैं जिक्र कर देता हूँ प्रेगनेंसी किट के बारे में। देखिए सेम हेयर इसके अंदर क्या होता है, एक ये आपको दिख रहा है कुछ हॉल जैसा, थोड़ा सा छेदा जैसा, तो इसमें भी क्या होता है कि आप सलाइवा को लीजिएगा और उस सलाइवा को ऐसा सलाइवा लीजिए, कहा जाता है आप किसी भी टाइम ले सकते हैं, लेकिन सवेरे आप जिस टाइम उठें, अगर सब बासी मुँह लेके फ़ोन कुछ डाल के ऐसे करके सलाइवा लेके इसके अंदर डालते हैं तो ग्राफ एक चढ़ता है। एक अगर बनता है तो आप सुरक्षित हैं, डबल लाइन बनता है तो आप असुरक्षित हैं। क्या आप समझ रहे हैं इस बात को? सिंगल लाइन बनता है तो आप सुरक्षित हैं और डबल लाइन बनता है तो आप असुरक्षित हैं, मतलब आप कोविड पॉजिटिव का संभावना है। ये नाइन्टी पर, हंड्रेड परसेंट कार्यरत नहीं है मेरे भाई, ये मात्र 80 से 90 परसेंट कार्यरत करेगा। ऐसा नहीं कि इसके चक्कर में रह जाना कि अरे एक लाइन खींचिए रहा है तो दिक्कत है, दिक्कत है, इसके चक्कर में नहीं रहना कि हम ठीक ठाक हैं। अगर ये हो सकता है मतलब उतना सक्सेस नहीं है भाई, एट्टी परसेंट है बता रहे हैं। देखो तो ये इसी सेम हेयर क्या बोले प्रेगनेंसी किट, देखो प्रेगनेंसी किट इसी तरीके से होता है। क्या आपको दिख रहा है प्रेगनेंसी किट? क्या कह रहा है प्रेगनेंसी किट में है सिंगल लाइन को बोल रहा है कि नो प्रेगनेंसी, मतलब आप प्रेग्नेंट नहीं हैं। डबल लाइन के लिए बोल रहा है कि आप प्रेग्नेंट हैं, प्रेगनेंसी हो गया। देखिए सेम हेयर इसी तरीके से हम बोले ना, इसमें क्या होता है कि इसमें क्या होता है, यार मेरा क्या बोले भाई, ऐसे काहे हो जाता है फिगर बार बार। जैसे कि देखिए इसके अंदर हम मुंह के सलाइवा को डालते थे, थूक को डालते थे, तब जाके पता चलता था कि आपके अंदर एक लाइन होती थी, एक लाइन होती है। उस अगर आप एक लाइन होते हैं तो आप सुरक्षित हैं, डबल लाइन होती है तो आप असुरक्षित हैं। उसी तरीके से प्रेगनेंसी किट में होता क्या है, जैसे प्रेगनेंसी किट में क्या होता है जनरली क्या होता है कि इसमें इस प्रेगनेंसी किट में आपकी इसी तरीके से इसी तरीके से जिस तरीके से ये हॉल है, ये हॉल झक रहा है, इस हॉल के डाला गया आपके यूरिन को डाला जाता है। तीन बूंद यूरिन डालते हैं तो अगर सिंगल लाइन आया तो नो प्रेगनेंसी, अगर डबल लाइन आया तो प्रेगनेंसी। क्या इस बात को समझें? सेम हेयर कंडीशन फॉलो इसमें हुई होता है, कोविड नाइन्टीन में होता है। क्या आप समझ रहे हैं अच्छे तरीके से? ये देखिए मैडम एकदम पूरा खुश है, प्रेग्नेंट है, डबल लाइन होगी, देख रहे हैं मैडम खुश है एकदम पूरा किट देख रही है, डबल लाइन में रह रहे, चलो ठीक ठाक हो गया।
काम सक्सेस हो गया। <laughs> ये देखो भाई, क्या समझ गए, इस किट, इस किट मतलब हंड्रेड परसेंट सक्सेस नहीं है, लेकिन एटी परसेंट सक्सेस है, ठीक है। तो क्या आप, आई होप आप बिल्कुल अच्छे तरीके से समझा पाए होंगे आप लोग को। और हम उम्मीद करते हैं जैसे कि हमारे एक न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड और मतलब कुछ ऐसे ऐसे देश हैं जिसमें को एक एक आदमी को वैक्सीनेशन किया गया है। आपके हाँ अदर कंट्रीज में जाइए तो मतलब कुछ चार पांच देश हैं जो नाम तो नहीं याद है, शायद लगता है न्यूजीलैंड है और कुछ कुछ है, अमेरिका भी शायद लगाने वाली हो गई, मतलब एक करोड़ के पार कर गई है, अमेरिका भी पार कर गई है, एक करोड़ के पार कर गई है, सोच लीजिए वैक्सीनेशन। चलिए हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग बिल्कुल तरी, अच्छे तरीके से समझ पाए होंगे। अब जैसे कि मैं एक जिक्र करने वाला हूँ, एक अनाउंसमेंट करने वाला हूँ, जैसे कि साढ़े सात बजे मेरा रात के टाइम, साढ़े सात बजे रात में, शाम में, साढ़े सात बजे शाम में क्या है कि हम एक बैच लाने वाले हैं जिसमें मैथ स्पेशल बैच होगा, जिसमें हम सिंप्लीफिकेशन से जीरो से एकदम स्टार्ट करने वाले हैं। आप आइए और पढ़िए और क्लास का एंजॉय लीजिए, और हमें प्योर लाइव क्लास होगा, यूट्यूब पे लाइव होगा आपका। आप आइए, पढ़िए, दोस्तों को जोड़िए, उससे मतलब जुड़े रहिए, चाहे वो किसी क्लास का हो, नाइन्थ का हो, टेंथ का हो, इलेवेंथ का हो, ट्वेल्थ का हो, कंपटीशन को हो। और जो ट्वेल्थ में इस बार कंपटीशन में एंट्री ही मारे हैं ट्वेल्थ पास करके, उनके लिए भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा, क्योंकि मैं जीरो लेवल से उठाऊंगा एकदम सिंप्लीफिकेशन से आपका। देखिए जैसे कि सिंप्लीफिकेशन बैनर लग गया है इधर, सिंप्लीफिकेशन से हम स्टार्ट करेंगे, आपको स्क्वायर से स्टार्ट करेंगे, किसी बड़े बड़े स्क्वायर को किस तरीके से एकदम जल्दी चुटकियों में सॉल्व करें, और बड़ा बड़ा स्क्वायर दे दिया उसका चुटकी में हल बता देंगे आपको, किस तरीके से फास्ट हल किया जाता है, लंबा लंबा इक्वेशन को एक चुटकी में कैसे कर दें, हर एक चीज़ का सॉल्यूशन आपको देंगे। आप लोग साढ़े सात बजे ज्वाइन होइए, आप लोग आप और अपने दोस्त को शेयर करके वीडियो ज्वाइन होइए और इस क्लास का आनंद उठाइए। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ढेर सारा प्यार, आई लव यू मेरे भाई एवं बहन।